नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi news.
NEET व JEE की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए खुशखबरी, सुपर 100 के तहत करनाल और हिसार में भी कोचिंग सेंटर खुलेंगे। हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवरपाल ने कहा है कि सुपर 100 के तहत JEE व नीट जैसी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए करनाल व हिसार में भी कोचिंग सेंटर जल्द खोले जाएंगे। अभी तक पंचकुला और रेवाड़ी में ही ये सेंटर खोले गए हैं। उन्होंने नीट परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले प्रदेश के 30 बच्चों तथा विंटर एडवेंचर फेस्टिवल 2021-22 में भाग लेने वाले सभी जिलों के विद्यार्थियों को सम्मानित किया। चढूनी ने बनाई संयुक्त संघर्ष पार्टी, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके किया ऐलान, 117 सीटों पर चुनाव लड़ने की घोषणा। पंजाब में अफीम की खेती की पैरवी। भारतीय किसान यूनियन के नेता गुरनाम सिंह चढूनी ने संयुक्त संघर्ष पार्टी बना ली है। मिशन 2022 की पंजाब से शुरुआत है। इसकी घोषणा चंडीगढ़ में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके दी। चढूनी ने कहा कि हमारा मकसद अमीर होना नहीं है। भाजपा 5 प्रदेशों में चुनाव जीतती है तो भाजपा बिल वापस लाएगी, ऐसी कोई संभावना नहीं है। फिर भी वापस लाएगी तो किसान लड़ने के लिए तैयार है। पंजाब में हमारा गठबंधन किसी के साथ नहीं है। 117 सीटों पर लड़ने के लिए हम तैयार हैं। किरण चौधरी ने उठाए बिल पर सवाल, बोली भूमि अधिग्रहण पुनर्वास अधिनियम चौथा काला कानून सरकार तुरंत वापस ले। कांग्रेसी एमएलए किरण चौधरी ने भूमि अधिग्रहण पुनर्वास अधिनियम को चौथा काला कानून बताया। शनिवार को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने सरकार पर इस बिल को मनी बिल में पास करने के आरोप लगाए। बिल अगस्त 2021 के सेशन में सरकार लेकर आई थी। उस समय उन्होंने इस बिल पर विरोध जताया था, परंतु सरकार ने पास कर दिया। बिल के अनुसार सरकार लैंड ओनर के जमीन 48 घंटे में अधिग्रहण कर सकती है। भू मालिक कहीं जा भी नहीं सकता। यदि लैंड होल्डर की जमीन की कीमत 50% भी ज्यादा है तो वह कीमत भी नहीं मिलेगी। ये बिल यदि पास होता है तो यह लैंड होल्डर के खिलाफ है, इसलिए सरकार को इसे वापस लेना चाहिए। रेवाड़ी दिल्ली के बीच दौड़ेगी स्पेशल ट्रेन, 20 दिसंबर से कर सकते हैं सफर। दैनिक यात्रियों के लिए फायदेमंद, अनारक्षित होगी मेल एक्सप्रेस। हरियाणा के रेवाड़ी और दिल्ली के बीच यात्रा करने वाले दैनिक यात्रियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। 20 दिसंबर से इस रूट पर एक और ट्रेन चलने वाली है। यह अनारक्षित mail express train Rewari Delhi के बीच के सभी स्टेशनों पर रुकेगी। ट्रेन शुरू होने के बाद हजारों यात्रियों को इसका फायदा होगा। बता दें कि 20 दिसंबर से गाड़ी संख्या 04283 शाम 4:10 पर पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन से चलकर रेवाड़ी जंक्शन पर शाम 6:40 पर पहुंचेगी। वापसी में 21 दिसंबर से यह ट्रेन संख्या 04990 सुबह 7:05 पर रेवाड़ी से चलकर सुबह 9:35 पर दिल्ली पहुंचेगी। जेबीटी से डीपीई बने शिक्षकों को झटका, कोर्ट के आदेशों का हवाला देकर शिक्षा विभाग ने जारी किए जेबीटी पद पर डिमोशन के आदेश। शिक्षकों की एक के बाद एक कई भर्तियां रद्द करने के बाद अब शिक्षा विभाग ने प्रदेश के 32 डीपीई यानी शारीरिक शिक्षा अध्यापक को बड़ा झटका दिया है। ये शिक्षक जेबीटी से पदोन्नत होकर डीपीई बने थे। अब शिक्षा विभाग ने सुखविंदर बनाम स्टेट ऑफ हरियाणा के केस का हवाला देते हुए इन सभी को डिमोट कर दोबारा मूल पद पर भेजने के आदेश जारी किए हैं। 2008 व 2020 में पदोन्नति के बाद कई शिक्षक तो लेक्चरर भी बन चुके हैं और अब फिर से उनको जेबीटी बनाया जाएगा।
हरियाणा में कड़ी सुरक्षा के बीच एसटेट की परीक्षा बिना मास्क के एंट्री नहीं। हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा शनिवार को हरियाणा अध्यापक पात्रता परीक्षा शुरू हुई। परीक्षा को लेकर कड़े प्रबंध किए गए हैं। परीक्षा केंद्र में गहनता से जांच के बाद ही परीक्षार्थियों को प्रवेश मिला। इसी के साथ परीक्षा केंद्रों में परीक्षार्थियों के प्रवेश के दौरान वीडियोग्राफी करवाई गई। अध्यापक पात्रता परीक्षा देने वालों में कोई फर्जी परीक्षार्थी न हो, इसके लिए परीक्षार्थियों की बायोमेट्रिक थंब इंप्रेशन की प्रक्रिया पहले लगाई गई है। वहीं समाप्ति पर हाजिरी भी लगाई गई। परीक्षा केंद्रों में जैमर सिस्टम लगाए गए हैं। यह सिस्टम परीक्षा शुरू होने से आधा घंटे पहले से लेकर परीक्षा समाप्ति उपरांत OMR sheet का लिफाफा बंद होने तक चालू रहे। इसी के साथ केंद्रों पर CCTV कैमरे भी लगाए गए। एस्टेट परीक्षा में महिला परीक्षार्थियों को मंगलसूत्र पहनने व बिंदिया लगाने की इजाजत दी गई। इसके अलावा आभूषण, मोबाइल फोन, रुमाल व अन्य कोई भी वस्तु अंदर किसी भी परीक्षार्थी को लेकर नहीं जाने दी गई। परीक्षा देने वाले परीक्षार्थियों को बिना मास्क प्रवेश नहीं करने दिया गया। शीतलहर के बीच हरियाणा विधानसभा में गरमाए रहे विधायक, कई मुद्दों पर आमने सामने हुआ पक्ष विपक्ष। हरियाणा में शीतलहर शुरू होने के साथ ही तापमान में खासी गिरावट आ गई है, परंतु उसके उलट विधानसभा के शीतकालीन सत्र में सियासी पारा चरम पर पहुंच गया। शीतलहर के बीच विधानसभा में कई मौकों पर विधायक कभी गुस्से में तो कभी आक्रामक नजर आए। सरकारी नौकरियों में गोलमाल, अतिथि अध्यापकों को समान काम के बदले समान वेतन, कला अध्यापकों और PTI की छुट्टी, आंदोलनकारी किसानों पर दर्ज केसों की वापसी और मृतकों के आश्रितों को नौकरी व मुआवजे को लेकर सदन में खूब तीखे आरोप प्रत्यारोप हुए। विश्वविद्यालयों की स्वायत्तता के मसले पर भी सदन में जमकर हंगामा हुआ। ध्यानाकर्षण प्रस्ताव पर पहले विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता से पूर्व शिक्षा मंत्री गीता भुक्कल उलझी तो फिर अभय चौटाला स्पीकर से भिड़ गए। हरियाणा में 100-100 गज के प्लाट वालों के लिए आई खुशखबरी, सरकार कर रही है ये काम। हरियाणा में महात्मा गांधी ग्रामीण बस्ती योजना के तहत जिन बस्तियों में आवंटित प्लाटों पर 10% या उससे अधिक परिवारों द्वारा अपने मकान बनाए गए हैं, उनमें पक्की गलियां, बिजली व पानी की पाइपलाइन की सुविधा प्रदान की गई है। शेष बस्तियों में जल जीवन मिशन के अंतर्गत पानी की आपूर्ति के लिए पाइपलाइन बिछाई जा रही है। यह जानकारी हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने दी। डिप्टी सीएम ने बताया कि महात्मा गांधी ग्रामीण बस्ती योजना के तहत ग्राम पंचायत द्वारा जिन गाँव में उपयुक्त सामलात भूमि उपलब्ध थी, वहाँ अनुसूचित जाति व पिछड़ी जाति तथा गरीबी रेखा से नीचे के परिवारों को 100-100 वर्ग गज के प्लाट आवंटित किए गए थे। उन्होंने बताया कि जिन बस्तियों में आवंटित प्लाटों पर 10% या उससे अधिक परिवारों द्वारा अपने मकान बनाए गए हैं, उनमें पक्की गलियां, बिजली व पानी की पाइपलाइन की सुविधा प्रदान कर दी गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 15 अगस्त 2020 को लाल किले से अपने संबोधन में बेटियों की शादी की उम्र का उल्लेख किया था। उन्होंने कहा था कि बेटियों को कुपोषण से बचाने के लिए जरूरी है कि उनकी शादी उचित समय पर हो और अब कैबिनेट ने बेटियों की शादी को लेकर मौजूदा कानूनों में संशोधन कर शादी की उम्र 18 से बढ़ाकर 21 साल कर दी है। सरकार बाल विवाह निषेध कानून, स्पेशल मैरिज एक्ट और हिंदू मैरिज एक्ट में संशोधन किया। आपको बता दें कि शहरों में तो लड़कियां अपनी उच्च शिक्षा पूरी करने के बाद ही शादी करती हैं, लेकिन ग्रामीण परिवेश में अमूमन लड़कियों की जल्द शादी करने पर जोर दिया जाता है। सरकार के इस फैसले से लड़कियों की स्थिति में काफी सुधार होगा। फिलहाल बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 लागू है, जिसके मुताबिक 21 और 18 साल से पहले की शादी को बाल विवाह माना जाएगा। ऐसा करने और करवाने पर 2 साल की जेल और 1 लाख तक का जुर्माना हो सकता है।
हरियाणा में किसानों के लिए आई खुशखबरी, मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल फिर खुला। कृषि से संबंधित सभी योजनाओं का लाभ उठाने के लिए तथा अपने कृषि उत्पादों को अपने आसपास की मंडियों में बेचने के लिए रबी फसलों जैसे कि गेहूं, सरसों, चना, जौ, सूरजमुखी एवं फल फूल व सब्जियां इत्यादि के पंजीकरण हेतु हरियाणा सरकार द्वारा मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल किसानों के लिए एक बार पुनः खोल दिया गया है। सरकारी प्रवक्ता ने यह जानकारी देते हुए कहा कि सभी किसान अपने गाँव में स्थित अटल सेवा केंद्रों पर जाकर 31 दिसंबर तक अपनी फसलों का पंजीकरण अवश्य करवा लें। इस पोर्टल पर किसान ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, जिसके बाद में वे सरकारी मंडियों में अपनी फसल बेच पाएंगे। अगर आप आने वाले दिनों में निवेश करने की सोच रहे हैं तो आप पोस्ट ऑफिस के स्मॉल सेविंग स्कीम्स में कर सकते हैं। इन योजनाओं में आपको बैंक के मुकाबले बेहतर रिटर्न तो मिलता ही है, साथ में इसमें निवेश किया गया पैसा भी पूरी तरह सुरक्षित है। इस योजना में न सिर्फ आपका पैसा सुरक्षित रहता है बल्कि मैच्योरिटी पर यानी 124 महीने या यूं कहें कि 10 साल 4 महीने में दोगुना पैसा हो जाता है। इस योजना के लिए ब्याज दर की बात करें तो 6.9% तय की गई है। किसान विकास पत्र इस तरह की एक मुफ्त योजना है जिसे भारत सरकार चलाती है। यह मुख्य रूप से किसानों और कम आय वाले व्यक्तियों के लिए जारी की गई है ताकि वे अपने पैसे को लंबे समय तक बचा सकें। देश भर के डाकघरों और बड़े बैंकों के जरिए आप इस योजना में निवेश कर सकते हैं। इसमें कम से कम 1000 रुपए से निवेश शुरू किया जा सकता है, जबकि अधिकतम की कोई सीमा नहीं है। अगर योजना में 50,000 रुपए निवेश करते हैं तो मैच्योरिटी पर आपको 1 लाख रुपए मिलेंगे। क्या आपके पास पुराने या फिर फटे हुए नोट हैं? क्या उन नोटों को कोई भी दुकानदार नहीं ले रहा है? अगर ऐसा कुछ भी है तो आपको बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अब आप आसानी से इन नोटों को बदल सकते हैं। आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ओर से भी फटे पुराने नोटों को लेकर गाइडलाइन जारी की गई है, जिसके मुताबिक ग्राहक बैंक में जाकर इस तरह के नोटों को चेंज करा सकते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी आरबीआई के साल 2017 के एक्सचेंज करेंसी नोट के नियमों के अनुसार अगर आप एटीएम से आपको कटे फटे नोट मिलते हैं तो आप इन्हें बाद में आसानी से बदल सकते हैं। हर बैंक को पुराने फटे या मुड़े हुए नोट स्वीकार करने होंगे, बशर्ते वह नकली न हो। इसलिए आप आसानी से अपने पास वाले बैंक या ब्रांच में जाकर नोट बदलाव कर सकते हैं। इसके लिए कोई भी अतिरिक्त शुल्क नहीं लिया जाता। साथ ही इसके लिए उस बैंक का ग्राहक होना भी आवश्यक नहीं है। अगर आपका नोट टुकड़ों में फटा हो तो भी बैंक इसे बदलेगा। यहाँ तक कि फटे नोट का भी कोई हिस्सा गायब हो तो भी उसे एक्सचेंज किया जा सकता है। अगर किसी नोट का हिस्सा पूरी तरह से फटा हो, पूरा हिस्सा कट गया हो या पूरा नोट जला हो तो उसे सिर्फ आरबीआई के इसी ऑफिस में बदला जा सकता है। इसके लिए आप एक फॉर्म भरकर सरकारी बैंक या प्राइवेट बैंक के करेंसी चेस्ट या आरबीआई के इसी ऑफिस में जाकर बदल सकते हैं। आपको बता दें कि नोट बदलने बैंक के ऊपर निर्भर करता है कि वह बदलेगा या नहीं। इसके लिए कोई भी ग्राहक बैंक में जबरदस्ती नहीं कर सकता। बता दें कि बैंक नोट लेते समय यह चेक करता है कि नोट को जानबूझकर तो नहीं फाड़ा गया है। इसके अलावा नोट की कंडीशन कैसी है। आपको बता दें कि कुछ स्थितियों में नोटों को बदला नहीं जा सकता है। भारतीय रिजर्व बैंक के नियमों के अनुसार बुरी तरह जले हुए टुकड़े टुकड़े होने की स्थिति में नोटों को नहीं बदला जा सकता। इस तरह के नोटों को आरबीआई के इश्यू ऑफिस में ही जमा कराया जा सकता है। आपके नोट की हालत और नोट वैल्यू पर यह निर्भर करता है कि आपको पूरे पैसे वापस मिलेंगे या नहीं। थोड़े बहुत कटे फटे होने की स्थिति में पूरे पैसे मिल जाते हैं, लेकिन अगर नोट ज्यादा फटा है तो आपको कुछ प्रतिशत पैसा वापस मिलेगा।
राजस्थान देश दुनिया में अब हाई प्रोफाइल डेस्टिनेशन वेडिंग का प्रमुख केंद्र बन गया है। बॉलीवुड एक्टर्स कैटरीना कैफ और विकी कौशल के बाद अब राज्यसभा सांसद प्रफुल्ल पटेल के बेटे की शादी जयपुर में होने जा रही है। जयपुर के रामबाग पैलेस में आयोजित होने वाली हाई प्रोफाइल शादी समारोह में शामिल होने के लिए 28 चार्टर्ड विमानों के जरिए क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी, केंद्रीय सड़क और परिवहन मंत्री नितिन गडकरी, अडानी समूह के मुखिया गौतम अडानी, केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर, केंद्रीय विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री अजित पवार, महाराष्ट्र के पर्यटन मंत्री आदित्य ठाकरे, कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद और फारूक अब्दुल्ला, पूर्व सीएम कमलनाथ, उद्योगपति अनिल अंबानी, लोकसभा सांसद राजीव प्रताप रूडी, सुनील मुंजाल, उद्योगपति नवीन जिंदल, शरद पवार, कोविशील्ड वैक्सीन बनाने वाले सीरम इंस्टीट्यूट के चेयरमैन साइरस पूनावाला, हरियाणा के पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा, मध्य प्रदेश कांग्रेस के president Kamal Nath, Hinduja brothers Vedanta group के chairman Anil Agarwal, Salman Khan, Shilpa Shetty, Anil Kapoor, fashion designer Manish Malhotra, Indian cricket team के पूर्व coach Ravi Shastri, film director Madhur Bhandarkar, Anil Ambani, Jaya Bachchan समेत नामचीन हस्तियां शिरकत करेंगी। कोरोना पर बने पैनल का दावा, देश में ओमिक्रॉन की वजह से आएगी तीसरी लहर, फरवरी में पीक पर होंगे केस। दुनिया भर में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खतरे के बीच भारत में महामारी की तीसरी लहर को लेकर चौंकाने वाला दावा सामने आया है। National COVID-19 super model panel के मुताबिक ओमिक्रॉन से देश में फरवरी तक कोरोना की तीसरी लहर देखने को मिल सकती है। देश में कोरोना की तीसरी लहर फरवरी में अपने पीक पर होगी। हालांकि यह सेकेंड वेव जितना खतरनाक नहीं होगी। फरवरी में नए मरीज भी दूसरी लहर की अपेक्षा कम होंगे। प्रोफेसर विद्यासागर ने बताया कि ब्रिटेन में कोरोना का नया वेरिएंट ओमिक्रॉन तेजी से फैल रहा है। हालांकि भारत में ब्रिटेन जैसी स्थिति नहीं होगी। इसके पीछे उन्होंने दो वजह बताई हैं। पहली ये कि ब्रिटेन में सीरो पॉजिटिविटी कम और वैक्सीन रेट हाई है, वहीं भारत में ये दोनों ज्यादा हैं। यही वजह है कि तीसरी लहर बहुत खतरनाक नहीं हो पाएगी। हरियाणा के कुरुक्षेत्र में ब्रह्म सरोवर तीर्थ के विकास के लिए सरकार हर कदम उठा रही है ताकि दुनिया में गीता के ज्ञान का प्रकाश फैल सके। अब देश और विदेश से आने वाले पर्यटकों और श्रद्धालुओं को महाआरती के मंत्रोच्चारण के साथ साथ पवित्र ब्रह्म सरोवर पुरुषोत्तमपुरा बाग पर रंग बिरंगे फव्वारे भी चलते दिखाई देंगे। इस प्रोजेक्ट पर भारत सरकार के संस्कृति और पर्यटन मंत्रालय की ओर से 1 करोड़ 45 लाख रुपए का बजट खर्च किया जाएगा। यह प्रोजेक्ट एक महीने के अंदर पूरा हो जाएगा। जल्द ही आरती स्थल के ठीक सामने फाउंटेन लगाने का कार्य पूरा कर लिया जाएगा और संभावना है कि अगले 15 दिनों में आरती स्थल के पास रंग बिरंगे फव्वारे चलने शुरू हो जाएंगे। इससे यहाँ के दृश्य मनमोहक हो जाएगा, जो पर्यटकों को आकर्षित करेगा।